नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम उज्जवल और आप देख रहे हैं MyPathshala. अगर आप SSC cgl 2024 की तैयारी कर रहे हैं और बिल्कुल बिगनर हैं तो बिल्कुल सही वीडियो पे हैं। हम जब तैयारी करना स्टार्ट करते हैं SSC cgl की ना, तो सबसे पहले अपने आप से ये सवाल पूछना चाहिए हमें कि हम तैयारी कैसे करें। और हम ये देख रहे हैं कि एक मैसेज चला हुआ आता है कि ssc cgl का एग्ज़ाम तीन साल, चार साल, पाँच साल की तैयारी में निकलता है। कई बच्चे ऐसे होते हैं जो एक साल की तैयारी में भी सही से एग्ज़ाम को निकाल लेते हैं। तो क्या फ़र्क होता है उन बच्चों में जो एक साल में निकालते हैं या फिर जो चार सालों में निकालते हैं या जो नहीं निकाल पाते हैं। आप अगर लिस्ट देखोगे ना तो एक बीए का बच्चा भी एक साल में एग्ज़ाम निकाल लेता है और एक बीटेक वाला बच्चा भी छः साल में एग्ज़ाम नहीं निकाल पा रहा है। तो क्यों ऐसा क्यों है? अगर आप एक बिगनर हो तो आप किस तरीके से ssc cgl की तैयारी स्टार्ट करो, ये सवाल सबसे पहले आपके दिमाग में होना चाहिए। तो मेरा नाम है उज्जवल और आज मैं इस वीडियो में इसी बात की चर्चा करना चाहूँगा कि अगर आप एक बिगनर हो तो 2024 की ssc cgl की एग्ज़ाम की तैयारी कैसे करो। मैं इस एग्ज़ाम को इतना करीब से जानता हूँ कि इसे फेल होने का, इसे पास होने का, ये दोनों का जो दर्द है और जो खुशी है वो दोनों पता है। तो मैं दर्द नहीं डिस्कस करूँगा, खुशी डिस्कस करूँगा और वो प्लानिंग डिस्कस करूँगा कि हम अपनी प्लानिंग को कैसे करें एज ए बिगनर, कि हमें वो चैलेंजेस महसूस ना करना पड़े जो हमारे सीनियर्स को करनी पड़ी अगर हम फर्स्ट टाइम प्रिपेयर करने जा रहे हैं इस एग्ज़ाम को और हम दो तीन चार साल के उस मकड़ जाल में नहीं फंसना चाहते हैं। लास्ट ईयर हमारे एक स्टूडेंट ने जिसने A I R forty three rank डाला था, तो उसने बोला था कि ssc एक ब्लैक होल है कि इसमें एक बार कोई इंटर कर जाता है और अगर सही तरीका नहीं पिक किया तो चार पाँच छः साल गुजर जाते हैं। बहुत सारी स्टोरीज़ आप देखते हो जिसमें लोग सेलेक्ट होते हैं, पर बहुत सारी ऐसी स्टोरियाँ भी हैं जो आपको हर कोचिंग मंडी में मिलेगा कि वो तीन साल से चार साल से तैयारी कर रहे हैं। अपने भाइयों से सुनने को मिलेगा कि कई साल से तैयारी कर रहे हैं और सिलेक्शन नहीं हो रहा है। क्या फ़र्क है? देखो, एग्ज़ाम को समझना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप बिल्कुल बिगनर हो, अगर ssc एग्ज़ाम के विषय में कुछ नहीं जानते हो, cgl एग्ज़ाम के विषय में कुछ नहीं जानते हो, तो पहले आप ये समझो कि एग्ज़ाम है क्या, किस तरीके से एग्ज़ाम कंडक्ट होता है, कितने फेजेस में एग्ज़ाम कंडक्ट होता है, क्या-क्या उसका सिलेबस होता है, कौन-कौन से सब्जेक्ट की आपको पढ़ाई करनी पड़ती है। फिर उसके बाद लेटेस्ट स्टेज पे अपन डिस्कस करेंगे कि सब्जेक्ट की अगर पढ़ाई करनी है तो उसकी प्लानिंग कैसे होनी चाहिए और बाकी सारी चीज़ें भी उसके आगे के सेक्शन में करेंगे। पर इसके लिए आपको वीडियो पूरा देखना पड़ेगा, दस बारह पंद्रह मिनट अपना कीमती समय इस वीडियो में देना पड़ेगा। देखो, पेपर का पैटर्न क्या है। पेपर एक्चुअली तीन फेजेज़ में होता है। पहला फेज होता है जिसको टीयर वन बोलते हैं हम लोग, और आपके चार सब्जेक्ट होते हैं। चार सब्जेक्ट में पहला हो गया जनरल इंटेलिजेंस, जिसको हम रीजनिंग के नाम से जानते हैं। दूसरा हो गया हमारा जनरल अवेयरनेस, हम इसे जी के जी एस के नाम से जानते हैं। तीसरा सब्जेक्ट हो गया एप्टीट्यूड, जिसको हम मैथ्स के नाम से भी जानते हैं। और जो चौथा हो गया वो इंग्लिश कंप्रीहेंशन हो गया। इन सब के पच्चीस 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 क्वेश्चन आते हैं और इनके जो मार्क्स होते हैं हर क्वेश्चन का दो नंबर होता है, नेगेटिव मार्किंग भी होती है, तो पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस दूनी, मतलब दो सौ नंबर का पेपर होता है। ये वाला जो फेज़ है ना, ये क्वालिफाइंग नेचर का हो गया। पहले हमारे समय में इसके स्कोर जुड़ते थे, पर आज ना इसका स्कोर जुड़ता नहीं है। और दो सौ में जनरल की जो कट ऑफ जाती है वो कट ऑफ भी ठीक ठाक से जाती है, डेढ़ सौ से ऊपर ही कट ऑफ जाती है नॉर्मलाइज।
मतलब 150 से ज़्यादा नंबर करना पड़ेगा 200 में, लेकिन ये नॉर्मलाइज स्कोर होता है। इसका मतलब नहीं है कि 200 में आपको 150 स्कोर करना है। अगर आपका इजी शिफ्ट है तो आपको 150 प्लस स्कोर करना है। अगर आपका डिफिकल्ट शिफ्ट है तो अगर आपने 135 नंबर भी स्कोर किया है, 130 नंबर भी स्कोर किया है, तभी भी आपका कट ऑफ क्रॉस हो जाता है। तो आप ऐसे मान के चलो कि डिफिकल्ट शिफ्ट में आपको 130-35 नंबर स्कोर करना पड़ेगा एज ए रॉ स्कोर, और अगर इजी शिफ्ट हो गया तो आपको 150 नंबर क्रॉस करना पड़ता है, तब जाके आप फेज़ वन क्वालिफाई कर पाते हो। इसमें कोई सेक्शनल मतलब ऐसा नहीं होता है कि रीजनिंग, जीएस और इनके इंडिविजुअल कट ऑफ हो, ओवरऑल कट ऑफ देखा जाता है। ये सबसे पहला फेज होता है जिसको आपको क्लियर करना पड़ता है। जब आप इस फेज़ को क्लियर कर लेते हो, जब दूसरे फेज़ में जाते हो, तो दूसरे फेज़ में आपका दूसरे फेज़ का एग्ज़ाम होता है जिसके मॉड्यूल्स बने होते हैं, पेपर वन, पेपर टू ऐसे करके। तो पेपर वन में आपका दो घंटे का पहला सेशन होता है और दो घंटे पंद्रह मिनट का, जिसमें देखो डिवाइड कैसे होता है। एक सेक्शन आता है जिसमें आपको क्या करना होता है, मैथ और रीजनिंग एक साथ दे, देना होता है। पहले रीजनिंग नहीं थी पर अब रीजनिंग भी आ गई। हमारे समय में रीजनिंग नहीं हुआ करती थी, सिर्फ मैथ इंग्लिश होती थी। मैथ और रीजनिंग एक साथ होती है। मैथ के तीन क्वेश्चन होते हैं, रीजनिंग के तीस क्वेश्चन होते हैं। टोटल जो है 180 नंबर का होता है, एक क्वेश्चन के आपके तीन नंबर बनते हैं। ये सबसे आपका स्कोरिंग सेक्शन होता है उन बच्चों के लिए स्पेशली जो मैथ बैकग्राउंड के होते हैं, जिनका मैथ्स अच्छा होता है उनकी रीजनिंग भी अच्छी होती है। तो 180 में से 170 नंबर भी आपका बनाया जा सकता है, 175 नंबर भी आपका बनाया जा सकता है अगर आप तमीज़ से पढ़ाई कर रहे हैं। स्पेशली बीटेक वाले बच्चे, बीएससी वाले बच्चे इस सेक्शन में बहुत अच्छा स्कोर करते हैं और यहाँ का जो स्कोर होता है वो आपका रैंक डिसाइड करता है। यही मैटर करने वाला फेज वन तो सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का होता है। इसके बाद जो दूसरा सेक्शन होता है उसमें आपका जनरल अवेयरनेस होता है और इंग्लिश का पेपर होता है। इंग्लिश में आपका ग्रामर, वोकैब, कॉम्प्रिहेंशन तीनों सेक्शन आ जाता है, जिसमें इंग्लिश का वेटेज काफ़ी बड़ा होता है, 45 क्वेश्चन होते हैं और जो आपका जीएस का होता है वो 25 का होता है। टोटल मिला जुला के 45, 25, 70 क्वेश्चन आते हैं और 210 नंबर का होता है। अब इस वाले सेक्शन में अगर हम देखें तो इंग्लिश में स्कोर करना आसान होता है। इंग्लिश में मतलब आप 42 क्वेश्चन तक, 43 क्वेश्चन तक सही कर सकते हो। जीएस के क्वेश्चन में आपने 18 भी अगर सही कर लिया तो आपकी रैंक ठीक ठाक से बन जाती है। तो ये जो सेक्शन होता है यहाँ पे आपको काम और मेहनत करना पड़ता है। जीएस बहुत अनप्रिडिक्टेबल आती है हमेशा से, इसमें बहुत मेहनत करने के बाद 18-20 क्वेश्चन तक लग पाते हैं। तो स्कोरिंग सेक्शन आपका ये होता है, ये सेक्शन होता है, ये थोड़ा डिफिकल्ट होता है, सभी के लिए चैलेंज आज तक रहा है जो भी तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि जीएस अपने आप में ही बहुत अथाह संसार है। तो ये वाला सेक्शन होता है। इसके बाद आपका कंप्यूटर आता है। कंप्यूटर के आपके 20 क्वेश्चन होते हैं, 60 नंबर के होते हैं, क्वालिफाइंग नेचर का होता है, 15 ही मिनट इसके लिए मिलते हैं। उसके बाद जब आपका ये पेपर हो जाता है तो साथ में आपका सेक्शन टू भी होता है, 15 मिनट के मॉड्यूल के हिसाब से होता है। इसमें डाटा एंट्री का काम होता है, बेसिकली स्पीड टेस्ट होता है, ये अलग-अलग काम होता है जो टाइम पे आप सीख सकते हो आने वाले समय के साथ भी। और इस पे अपन लेटर स्टेज पे चर्चा करेंगे कि ये एग्ज़ाम क्या होता है, इसमें क्या करना पड़ता है, आपको पीपीटी बनाना सीखना होता है, आपको एक्सेल बनाना सीखना होता है, आपकी टाइपिंग स्पीड 27 से ऊपर होनी चाहिए। ये एक सेक्शन है जिसका भी उसी टाइम पे पेपर में आपका टेस्ट होता है, ये बहुत ज़रूरी होता है। इसके अलावा दो अलग से पेपर होते हैं, एक होता है आपका डब्ल्यू का पेपर। डब्ल्यू का पेपर ऐसा होता है कि पहले ये 2016 में से पहले 2015 तक जब आप यूपीएससी क्लियर करते थे तब जाके आपको ये मिलता था।
ये सबसे बड़ी पोस्ट होती है ssc cgl के अंदर, गैजेटेड पोस्ट होती है, चौवन सौ ग्रेड पे की होती है। इसके लिए आपको एक अलग पेपर देना पड़ता है और एक सवाल ये आता है, सौ क्वेश्चन का आता है, दो सौ नंबर का होता है। ये सवाल बना रहता था कि इसके लिए सर इकोनॉमिक्स का होना ज़रूरी है? नहीं, इकोनॉमिक्स है तो अच्छी बात है, नहीं इकोनॉमिक्स है अगर सिंपल ग्रेजुएट भी हो तो भी आप एक पेपर दे सकते हो। और स्टैटिस्टिक्स का एक और पेपर होता है जेएसओ पोस्ट के लिए, उसके भी सौ क्वेश्चन आते हैं। इसके लिए एक अलग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होती है, ये एक अलग डोमेन होता है जिसमें आपको एक अलग पेपर देना पड़ता है, इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी अलग होती है। तो इस तरीके से आपका पेपर पूरा ssc का बड़ा होता है। ये सारे पोस्टों को मिला के तीस बत्तीस पोस्टें होती हैं, उन तीस बत्तीस पोस्टों का सारा का सारा सेक्शन होता है। फेज़ टू क्लियर करने के बाद उसमें जो आपका स्कोर बनता है उस स्कोर के हिसाब से आपकी रैंक डिसाइड होती है, फिर उसी हिसाब से आपको मिलता है कि आपको इनकम टैक्स इंस्पेक्टर चाहिए, डबल ए चाहिए, बाकी सारी चीज़ें चाहिए, ऊपर से नीचे तक कैसे जाना चाहते हो। तो जितना अच्छा स्कोर होगा उतनी अच्छी आपकी रैंक होगी, और जितनी अच्छी रैंक होगी उस हिसाब से आपको पोस्ट मिलेगी, उस हिसाब से सिटी का एलोकेशन होता है। जब आप सेलेक्ट हो जाते हो, जब हम तैयारी कर रहे होते हैं तो सिर्फ इतना ही सवाल रहता है कि हम सेलेक्ट हो जाएं, बस उतना ही काफ़ी है, इंस्पेक्टर बन जाए उतना ही काफ़ी है। लेकिन जब हम इंस्पेक्टर बन जाते हैं और हम अगर नॉर्थ इंडियन है, अगर साउथ इंडिया में अगर हमारी पोस्टिंग हो जाती है तो हमको लगता है कि अरे यार हम तो टीए बन जाते हैं, टैक्स असिस्टेंट बन जाते हैं, छोटी ग्रेड पे का, और नॉर्थ इंडिया मिलता तो ही ज़्यादा सही होता है। ये सब तभी अच्छा हो सकता है जब आप अच्छा स्कोर करो और अच्छी रैंक बनाओ, तो अपनी मर्जी के हिसाब से कुछ भी हो सकता है। लेकिन अब बात यह आती है कि हम सपने तो देख लेते हैं, ड्रीम तो देख लेते हैं कि हम रैंक बनाएंगे, हम ये करेंगे, हम इनकम टैक्स बनेंगे, लेकिन उसके पीछे जो मेहनत करनी पड़ती है, जो सिस्टमेटिक ढंग से मेहनत करनी पड़ती है, वो हम नहीं करते। सब्जेक्ट हमारे चार ही हैं, एक तो मैथ्स हो गई आम भाषा में, रीजनिंग हो गई, जीएस हो गई, इंग्लिश हो गई, ये चार ही सब्जेक्ट हमको पढ़ने हैं। इन चार सब्जेक्ट को जब हम पढ़ने चलते हैं तो इनके सिलेबस को जानना बहुत ज़रूरी है। तो अगर हम सही से इनका सिलेबस नहीं समझते हैं, रिलेवेंट बुक्स नहीं मिलती हैं हमको, रिलेवेंट टीचर नहीं मिलते हैं, ऑनलाइन सोर्सेज नहीं मिलते हैं, तो हमसे हमेशा गलती हो जाती है। तो हम वन बाई वन इस पर चर्चा करेंगे, क्योंकि ये भी बहुत ज़रूरी चीज़ है जिस पे चर्चा करेंगे। सिलेबस तो ढूंढना तलाशना हमारा एक काम होता है, उसके अलावा भी हमको एक अपना प्लान भी करना पड़ता है, एक study plan करना पड़ता है। इट्स लाइक time table जिसको बोलते हैं, कि हमें ये देखना पड़ता है कि हमारे पास कितना रेलेवेंट समय है। अगर हमारे पास दस महीने एग्जाम से पहले है या आठ महीने है तो हमारे पास सफिशिएंट टाइम है। अगर मैं बीटेक बीएससी स्टूडेंट हूँ तो मेरे पास सफिशिएंट टाइम होता है, इवन दो रैंक बनाने के लिए आठ दस महीना, पर बीए वाला बच्चा है तो थोड़ा उसे ज़्यादा समय चाहिए होता है, बारह चौदह महीने चाहिए होता है कम से कम में, क्योंकि उसकी मैथ्स थोड़ी वीक होती है, मैथ्स सीखने में थोड़ा मेहनत लगता है। पर अगर पीसीएम आपके बारहवीं में रहा हुआ है तो वो भी प्रॉब्लम नहीं होती है। अर्थमेटिक सेक्शन आसान से सीख लेता आदमी, एडवांस सेक्शन में थोड़ी परेशानी आती है। तो हमें एक प्रॉपर ना प्लानिंग करनी पड़ती है, हमको एक गोल रियलिस्टिक अपनी औकात के हिसाब से सेट करना पड़ता है कि हमारा बचपन कितना सही बीता है और कितना खराब बीता है। अगर बचपन में हमने पढ़ाई सही से कर रखी है तो हमारे लिए काम आसान होता है, और अगर बचपन में हमने बहुत लापरवाही कर ली होती है तो हमारा जो रास्ता होता है थोड़ा ज़्यादा डिफिकल्ट होता है, हमें थोड़ा ज़्यादा डिसिप्लिन होकर काम करना होता है। तो एक रियलिस्टिक गोल चेक करना पड़ता है कि हम ए I R one बना पाएंगे, ए I R to बना पाएंगे या नहीं। लेकिन ड्रीम्स हमेशा हाई रखना चाहिए, और ड्रीम्स हाई रखने के साथ साथ आपको मेहनत भी उसी हिसाब से करना चाहिए। ड्रीम्स हाई रख लिया, अगर मेहनत नहीं उस हिसाब से किया तो भी बड़ी दिक्कत है।
अब उसके बाद क्या है कि हमको चार सब्जेक्ट है, पूरे दिन भर में हमको पढ़ाई करना है, तो हमको लगभग इक्वल प्रोपोर्शन में टाइम सेट करना पड़ेगा, क्योंकि प्री और मेंस में सारे सब्जेक्ट का वेटेज ऑलमोस्ट सेम है, थोड़ा ऊपर नीचे है, इंग्लिश का थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन ऑलमोस्ट सेम आप इसे कह सकते हो। तो अगर हमने ये डिसाइड किया कि आठ घंटे अगर हमें दिन में पढ़ने हैं तो दो घंटे का टाइम स्लॉट अपन सब में डिसाइड कर सकते हैं। इसमें क्या होता है, रीजनिंग हमारा एक ऐसा सेक्शन होता है जिसको एक घंटे पर डे भी पढ़ के हमारा काम हो सकता है। वन आवर भी पर डे अगर पढ़ोगे तो इसका काम हो सकता है। तो इसका एक जो घंटा बचता है वो आप इसमें, इसमें और इसमें एलोकेट कर सकते हो। दो तीन महीने की पढ़ाई के बाद आपको हर रोज दो घंटे रिवीजन के लिए ऐड करने होते हैं, और जब एक बार सिलेबस कंप्लीट हो जाए तो आपको दिन में दो घंटे और ऐड करने होते हैं टेस्ट देने के लिए, मॉक टेस्ट देने के लिए कि जो भी आपने पढ़ाई की है वो पढ़ाई आपकी कितनी सही चल रही है वो टेस्ट दे के पता चलता है। टेस्ट में हमें स्कोर नहीं देखना होता है, टेस्ट में हमें ये देखना होता है कि हम कहाँ कहाँ गलती कर रहे हैं, जो हमने पढ़ा है उसे हम क्या पेपर में अप्लाई कर पा रहे हैं, नहीं अप्लाई कर पा रहे हैं, तो वापस से हम देखते हैं कि कहाँ कहाँ हमारी गलती होती है। इसके लिए हमें नोट्स बनाना बहुत ज़रूरी होता है, subject wise proper notes. Notes बनाने में भी बहुत बड़ा इशू रहता है यार, कई बार लोग सब कुछ छाप लेते हैं, नोट्स बनाते वक्त आपको रेलिवेंट चीज़ें ही अपने नोटबुक में लिखनी होती है, क्योंकि किताबों में तो सब जो पढ़ रहे हो वो तो लिखा ही लिखा है, उससे रेलिवेंट चीज़ें निकाल के आपको करना होता है। ये सब आपको प्लान करना पड़ता है इवन तो स्टार्ट करने से पहले। अब अगर मान लो ये सब आपके दिमाग में छप छपा गया, आपने आठ दस घंटे प्लान कर ली कि अपन दस घंटे पढ़ेंगे, दो घंटे मैथ्स पढ़ेंगे, दो घंटे इंग्लिश पढ़ेंगे, दो घंटे रीजनिंग पढ़ेंगे। अब उसके बाद अगली जो चीज़ आती है वो मैथ्स का सिलेबस। जैसे मान लो हमने मैथ्स पिक कर लिया, पहला हमारा जो है मैथ्स पिक कर लिया, हमने इंग्लिश पिक कर लिया, तो अपने को क्या करना होता है, सबसे पहले ये अंडरस्टैंड करना होता है कि दो सेक्शन होता है किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए, किसी भी सब्जेक्ट को पिक करें। एक होता है थ्योरी का सेक्शन, एक होता है प्रैक्टिस का सेक्शन, और तीसरा जब आप थ्योरी कवर कर लेते हो, आप प्रैक्टिस कवर कर लेते हो, तो फिर आपका टेस्ट का सेक्शन होता है, मॉक टेस्ट जिसको हम बोलते हैं या सेक्शनल टेस्ट बोल सकते हैं। ये जो टेस्ट होता है ये, ये बताता है कि जो आपने प्रैक्टिस की, जो आपने थ्योरी पढ़ी, वो यहाँ पे अप्लाई कर पा रहे हो कि नहीं, ये अप्लाई कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो, इससे जांच में ये पता चलती है। ये आपकी बेसिक्स होती है। तो सबसे पहले बेसिक्स बिल्ड करने के लिए सबसे पहला जो काम होता है वो आपको थ्योरी पढ़ना पड़ता है। थ्योरी होगी तभी तो उस पर प्रैक्टिस करोगे, और जब थ्योरी और प्रैक्टिस कर लोगे तभी तो देखोगे कि आप अप्लाई कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो। ये थ्योरी, प्रैक्टिस और मॉक टेस्ट, ये तीनों का कॉम्बिनेशन ही तो होता है। ये सबसे पहले आपकी बेसिक्स बिल्ड करती है थ्योरी जब आप पढ़ते हो। और मान लो आपने एक सब्जेक्ट चुना, पहला सब्जेक्ट चुना आपने किसका, मैथ का। तो मैथ के दो सेक्शन होते हैं। सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि आप अरिथमेटिक पिक करोगे या फिर आप एडवांस पिक करोगे। अरिथमेटिक में देखोगे इन दोनों में मिला के तकरीबन 24 चैप्टर्स होते हैं जो आपको पढ़ने पड़ते हैं, ठीक है। ज़्यादातर चैप्टर्स के नंबर आपको इधर मिलेंगे, इसमें चार पांच चैप्टर मिलेंगे, पर ये चार पांच चैप्टर जो है काफ़ी बड़े होते हैं। वेटेज बिल्कुल आधा आधा रहता है, एडवांस का सेक्शन और कभी अर्थमेटिक का सेक्शन ऐसा होता है, कभी पैंतालीस पचपन का रहता है, कभी अर्थमेटिक पैंतालीस आ जाता है, कभी अर्थमेटिक पचपन आ जाता है, तो वेटेज इतना ही रहता है आपके एग्जाम में। तो अर्थमेटिक के टॉपिक आपको बाकी जो है अट्ठारह उन्नीस जो होते हैं, छोटे छोटे टॉपिक होते हैं, अट्ठारह उन्नीस पढ़ने पड़ते हैं। अब आपको देखना पड़ता है जब भी आप अर्थमेटिक पिक करोगे तो आपको सबसे पहले इसकी थ्योरी या यूं कह लो कंसेप्ट का सेक्शन प्रिपेयर करना पड़ता है। किसका? कंसेप्ट का सेक्शन प्रिपेयर करना पड़ता है। इसके लिए आपको चाहिए वीडियोस।
वीडियोस के लिए आपको ये प्लान करना पड़ेगा कि आपके जेब में पैसे हैं या आपके जेब में पैसे नहीं है। जेब में पैसे नहीं है तो यूट्यूब का कंटेंट इस्तेमाल करके आप अपनी पढ़ाई कर सकते हो। अगर आपके जेब में पैसे हैं तो आपने किसी का पेड कंटेंट बाई कर लिया, और पेड कंटेंट बाई करते वक्त ये देखना होता है कि क्या हर चैप्टर को सही से ऑर्गेनाइज किया गया नहीं है। अगर आपको ऑर्गेनाइज्ड कंटेंट नहीं मिला, अगर ऑर्गेनाइज्ड कंटेंट नहीं मिला तो क्या होगा, आपका सिलेक्शन और दूर हो जाएगा। ऑर्गेनाइज कंटेंट होगा तो आपको पढ़ने में मजा आएगा। जैसे नंबर सिस्टम में अगर चौदह कंसेप्ट है तो चौदह कंसेप्ट अगर ऑर्गेनाइज मिल जाए, टीचर थोड़ा ऊपर नीचे भी पढ़ाए तो भी हम उसे सीख जाते हैं। तो ऑर्गेनाइज कंटेंट का मिलना बहुत ज़रूरी है। तो ये सेक्शन आपको करना पड़ेगा। तो थ्योरी पहले कंप्लीट करनी पड़ती है, फिर प्रैक्टिस करना पड़ता है। फिर अगर आपने अर्थमेटिक कवर कर ली तो फिर आपको एडवांस कवर करना होता है, फिर उसकी प्रैक्टिस करनी होती है, फिर सेक्शनल टेस्ट देना होता है मैथ्स का पच्चीस क्वेश्चन का पूरा, फिर उससे आपको पता चलने लगता है। इसी तरीके से आपको क्या करना होता है, इंग्लिश के सेक्शन में आपका तीन सेक्शन रहता है। एक रहता है आपका इंग्लिश ग्रामर, एक रहता है ग्रामर, दूसरा रहता है आपका वोकैब, और तीसरा जो सेक्शन रहता है वो कॉम्प्रिहेंशन रहता है। जो कॉम्प्रिहेंशन का सेक्शन होता है वो ग्रामर और वोकैब बिल्ड होने के बाद बिल्ड होता है। वोकैब तकरीबन 9000 वर्ड्स आपको याद करने पड़ते हैं, इतना आपको ध्यान रखो, इतना प्रीवियस ईयर में आया है, सिर्फ प्रीवियस ईयर में पढ़ना पड़ता है। ग्रामर आपका डेढ़ से दो महीने में इसका सिलेबस कवर हो जाता है, दो तीन बार आपको इसको तैयारी करनी पड़ती है। ये दो कवर करने के साथ साथ आप कॉम्प्रिहेंशन जारी भी रख सकते हो। पैराजम्बल, क्लोज टेस्ट और पैराग्राफ तीन सेक्शन इसके अंदर आते हैं। ये जैसे जैसे इंप्रूव होगा ये ऑलरेडी इंप्रूव ऑटोमेटिकली होने लगेगा। समझ में आई बात? इसके लिए भी ऑर्गेनाइज कंटेंट का होना बहुत जरूरी है। एक बार आपने इसकी थ्योरी पढ़ ली तो फिर आपको प्रैक्टिस करना होता है, बार बार प्रैक्टिस करना पड़ता है। इसके बाद अगर हम लोग डिस्कस करें हमारा रीजनिंग का सेक्शन, तो रीजनिंग का सेक्शन ऐसा होता है साठ एक वीडियोस में आपकी पूरी रीजनिंग कवर हो जाती है, इसकी थ्योरी पूरी कवर हो जाती है। फिर आपको कंटिन्यूअस प्रैक्टिस करना पड़ता है। अगर एक घंटे रोज आप पढ़ रहे हो तो तीन महीने में रीजनिंग पूरी तरीके से प्रिपेयर हो जाती है और इसमें आप पंचानवे से सौ परसेंट स्कोर कर सकते हो। अगली जो सेक्शन आती है वो आती है जीके जीएस का सेक्शन। इसमें ज़्यादातर बच्चे ऐसे होते हैं जो करंट अफेयर पे परेशान रहते हैं कि current affair current affair current affair करे जाते हैं। इसमें बहुत सारा आता है, आपका पॉलिटी आता है, जियोग्राफी आता है, इकोनॉमिक्स आता है, सारे के सारे जीएस के सारे सब्जेक्ट आते हैं। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसको आपको ऑर्गेनाइज वे से पढ़ना पड़ेगा। मतलब आपको पॉलिटी तमीज़ से पढ़नी पड़ेगी, साइंस के सेक्शन में फिजिक्स केमिस्ट्री बायो तीनों पढ़नी पड़ेगी, इकोनॉमिक्स आपको पढ़नी पड़ेगी, साथ में हिस्ट्री आपको पढ़नी पड़ेगी, सब पढ़नी पड़ेगी। अब क्या है ना, तकरीबन डेढ़ सौ से दो सौ पेजेस इसके लिए पढ़ना पड़ता है और आपके पास किताबें होती नहीं कि डेढ़ सौ दो सौ पेजेस की कोई बुक मिल जाए जो रेलिवेंट SSC cgl के लिए लिखी गई हो, जिसमें ये ऑर्गेनाइज कंटेंट मिल जाए और आप इसकी पढ़ाई कर लो ताकि इसमें भी स्कोर कर पाओ। ये एक सबसे बड़ा चैलेंज रहता है और ये आप यूट्यूब पे ढूंढते रहते हो, पेड कंटेंट में ढूंढते रहते हो, कहीं मिलता नहीं है। मैं वीडियो के एंड में इसका ऑर्गेनाइज सोर्स बता दूंगा। और दूसरा चीज़ है कि मेरे हिसाब से, मेरा पर्सनल ओपिनियन है, ये पर्सन टू पर्सन वेरी करता है, करंट अफेयर आखिरी तीन चार महीने में ही पढ़ना चाहिए और कम से कम में मतलब बारह महीने लास्ट, मतलब पिछले बारह महीने या आठ महीने के आसपास तक कवर करना चाहिए। एक दो क्वेश्चन कई बार दो दो साल के पूछ देता है, तो ये मान के चलो कि बारह महीने के बाद भी कुछ पूछा ना तो अपन छोड़ देंगे, मतलब उसे एक क्वेश्चन के लिए अगले बारह महीने का और करंट अफेयर पढ़ना मतलब इलॉजिकल सीन है, मतलब वो मेहनत वेस्ट ही जाती है, आ गई आ गई तुक्के में लग गई तो लग गई, नहीं तो इतना नहीं तैयार करना होता है। तो आप पिछले आठ से बारह महीने पे ही करंट अफेयर में फोकस रखोगे तभी ज़्यादा सही होगा, और आखिरी के तीन चार महीने इसकी तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि आज आप पढ़ोगे फिर भूल जाओगे। तो एग्जाम के समय आखिरी तीन महीने में करंट अफेयर पे ध्यान देना होता है, उसके पहले स्टैटिक पोर्शन खत्म करके रख लेना होता है। तो ये भी एक चीज़ है, ये मैं अपने पहलू बता रहा हूँ, आप अपने हिसाब से इसे एडजस्ट भी कर सकते हो। जब आपका पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाए ना तो आपको मॉक टेस्ट देना होता है। मॉक टेस्ट आपको हर रोज़ एक देना चाहिए जब भी आपका कोर्स खत्म हो जाए, और उसको एनालाइज करना चाहिए प्रॉपर तरीके से। जैसे मान लो 200 में से 150 नंबर मेरे आ गए, मैं खुश नहीं होता हूँ, मेरे वो 50 नंबर कहाँ कट गए, मैं उस पर बहुत ध्यान देता हूँ। तो ये चीज़ आपको थ्योरी कंप्लीट करने के बाद आपको सीखनी पड़ती है कि मॉक टेस्ट कैसे सीखें। इन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पता है रिवीजन का सेक्शन होता है कि आप रिवाइज कैसे करोगे। अगर आप दो तीन महीने के बाद अगर आपने सही से रिवीजन नहीं किया तो रिवीजन ना करने में एक बहुत बड़ी दिक्कत होती है। देखो जैसे क्या होता है, हमारा दिमाग होता है, इसके अंदर एक छेद होता है, आज हमने पढ़ा कल भूल जाता है, फिर हमने पढ़ा फिर ये भूल जाता है। तो अगर आप इंजीनियर हो तो आप एक बात समझते हो कि आप ना इसको रिसाइकिल कर दो, मतलब रिवाइज कर लोगे तो जो ये बाहर बह रहा है वो वापस आपके दिमाग में चला जाएगा। तो कंटिन्यूअस रिवीजन का प्रोसेस आप सेट करोगे तभी बात बन पाएगी। इस पर भी बहुत मैंने वीडियो बनाई है कि हाउ टू रिवाइज, एक माइंड बाउल कंसेप्ट सिखाया था कि आप कैसे रिवाइज कर सको। वो भी अगर आप देखोगे तो प्लेलिस्ट में पड़ी होगी आ, कि माइंड बाउल का कंसेप्ट क्या था, कैसे रिवीजन करते हो, तो उस वीडियो को देख के भी आप रिवीजन का प्रोसेस अंडरस्टैंड कर सकते हो। नीचे कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताइए अगर आपको स्टेप बाय स्टेप रिवीजन का प्रोसेस अंडरस्टैंड करना है तो इसके लिए मैं आठ दस मिनट की एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं आपको सिखा दूंगा कि कोई भी सब्जेक्ट थ्योरी का आप कैसे उसे रिवाइज करते हो। और रिवीजन मैथ्स के लिए अलग काम करती है, रीजनिंग के लिए अलग काम करती है, जीएस के लिए अलग से काम करती है। लेकिन अगर अगर इस पर चाहिए तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, वो कर लेंगे। इसमें देखो ये सारा काम करते करते एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है ना, वो होती है ऑर्गेनाइज्ड कोर्स। जितना मैं आपको ssc का सिलेबस बता रहा हूँ, ये सारा का सारा ऑर्गेनाइज कोर्स आपको myPathshala के ऐप पे मिल जाता है। टाइम टू टाइम उसमें ऑफर आता रहता है। वैसे ये सारे कोर्सेज आपको दो ढाई हज़ार रुपये के अंदर सारा का सारा मिल जाता है। दो ढाई हज़ार रुपये इतना बड़ा नहीं है जितना आपका साल कीमती होता है। आप जाओगे उसमें कूपन कोड चेक करोगे myPathshala ऐप पे, तो कई बार आपको वो ये कोर्सेज दो हज़ार ढाई हज़ार के आपको सात सौ आठ सौ में मिल जाते हैं। तो आप रेगुलरली myPathshala का ऐप चेक कर सकते हो अगर आपको सारे कोर्सेज ऑर्गेनाइज स्ट्रक्चर में चाहिए तो। अनऑर्गेनाइज स्ट्रक्चर में चाहिए तो यूट्यूब पे सारा कंटेंट फ्री में पड़ा है, वहाँ से भी इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपको समय बचाना है तो आप myPathshala के ऐप पे जाके ऑर्गेनाइज कंटेंट का फायदा उठा सकते हो। उसमें इंटायर सिलेबस आपको पूरा प्रॉपर ऑर्गेनाइज वे से मिल जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आपको बुक्स बाई करनी है तो myPathshala ने स्मार्ट बुक्स निकाली है। ये सारा का सारा जो ऑर्गेनाइज कंटेंट है वो बुक के फॉर्म में भी है। अगर आप बुक ऑर्डर करते हो तो आपको अलग से वीडियो कंटेंट बाई करने की नीड नहीं पड़ेगी। इन किताबों में उनके सारे वीडियोज़ ऑलरेडी कंपाइल्ड किए गए हैं और क्यू आर कोड के माध्यम से आप किताब पढ़ते वक्त वीडियो का सहारा लेके आप पूरा का पूरा कंटेंट प्रिपेयर कर सकते हो। इसमें जीएस भी कवर है, मैथ भी कवर है, रीजनिंग भी कवर है, सारा कुछ कवर है और ये सब कुछ आपको myPathshala के ऐप में मिल जाता है। अच्छे गाइडेंस में सही स्ट्रेटेजी के साथ अगर आप सही से शुरुआत करो ऑर्गेनाइज स्ट्रक्चर में, तो एक साल में आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं कि जो मैंने आज आपको सिखाया है उस बात को समझ पाओगे, एग्जाम के पैटर्न को समझ पाओगे, साथ में किसी सब्जेक्ट को स्टार्ट कैसे किया जाए, टाइम कैसे किया जाए, प्लान कैसे किया जाए, वो सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। और सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है ऑर्गेनाइज कंटेंट का, और वो ऑर्गेनाइज कंटेंट आप यूट्यूब पे अनऑर्गेनाइज वे में पा सकते हो और वही ऑर्गेनाइज कंटेंट myPathshala ऐप में ऑर्गेनाइज वे से पा सकते हो। हो सकता है कि myPathshala के अलावा दूसरे लोग भी देते होंगे, बट मेरे को जानकारी नहीं है। मैं वो रेलेवेंट रिसोर्स सजेस्ट कर रहा हूँ जिसमें आपको वो ऑर्गेनाइज कंटेंट मिल सकती है। आप वहाँ पे जाके टीम से बात करके डेमो भी ले सकते हो कि वो वाकई में ऑर्गेनाइज्ड है या नहीं है, तो एक दो दिन का डेमो भी टीम को कॉल करोगे तो वहाँ पे मिल जाता है। तो ये एक प्रोसेस है जो आप अपने एग्जाम के लिए सेट कर सकते हो। कोई और वीडियो ऐसा चाहिए, कोई ऐसी प्रॉब्लम हो रही है जिस पे चाहते हो कि मैं वीडियो बनाऊं जिसमें आपको समझा सकूं, तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं उस पर भी वीडियो बनाऊंगा। अभी किस वीडियो में इतना ही।